दोस्तों, एक व्यूवर साथी ने cello tape business को लेकर एक वीडियो बनाने का रिक्वेस्ट किया था, इसलिए मैंने तुरंत ही इसके बारे में जानकारियां लेनी शुरू कर दी। मार्केट सर्वे करते हुए इसका फीडबैक लेना शुरू कर दिया और आज मैं वीडियो के साथ हाजिर हूं। दोस्तों, cello tape का इस्तेमाल इतना अधिक होता है कि ये एकमात्र प्रोडक्ट भी अपने आप में एक कंप्लीट बिजनेस है। बड़े बड़े फैक्ट्रीज में माल पैकिंग के लिए बड़े पैमाने पर cello tape का खपत होता है। ऑनलाइन मार्केटिंग कंपनीज भी अपने सामानों के पैकेजिंग के लिए बड़ी मात्रा में cello tape का इस्तेमाल करती है। इसके अलावे कुरियर वाले और इसी तरह अनेक जगहों पर अनेकों काम के लिए cello tape की जरूरत पड़ती ही रहती है। ऐसे में अगर आप कोई नया कारोबार करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से इस कारोबार के ऊपर विचार करना चाहिए। इस कारोबार को शुरू करने के लिए ज़्यादा पूंजी की जरूरत भी नहीं है, मात्र डेढ़ से दो लाख रुपए में इसे आप अपने घर से ही शुरू कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट का सेल कहां-कहां होगा, खपत कहां-कहां होगी और कितनी होगी, इस बात को लेकर परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आप मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर देंगे तो इसके गड्ढे सब अपने आप दिखने लगेंगे। इस पर थोड़ी बात कर लेते हैं। आप अपने शहर के या थोड़ी दूरी पर कोई बड़ा शहर है तो वहां के स्टेशनरी के होलसेलर से संपर्क करके ऑर्डर बुक करके उनको ट्रांसपोर्ट या कुरियर के थ्रू माल भेजा करेंगे, जबकि इन शहरों में स्थित फैक्ट्री वालों से मिलेंगे, अपना विजिटिंग कार्ड देंगे और बात करेंगे तो वहां बड़े-बड़े ऑर्डर मिलेंगे। इसके अलावे आप इंडिया मार्ट और मीशो जैसे प्लेटफॉर्म पर अपनी कंपनी का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो ऑल इंडिया से आपको ऑर्डर बुक होते रहेंगे। बिजनेस अच्छा चलेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको एकमात्र बड़े हॉलनुमा कमरे की जरूरत है। इसमें दो मशीनें आपको लेनी होंगी, कोर कटिंग मशीन और रीबाइंडिंग मशीन। ये दोनों मशीनें एक लाख रुपए में आ जाने वाली है। इंडिया मार्ट डॉट कॉम पर cello tape machine search करने पर आपको बहुत सारे सप्लायर्स के एड्रेस और मोबाइल नंबर मिल जाएंगे। अच्छा होगा कि आप उनकी फैक्ट्री को विजिट करके उनके द्वारा निर्मित सभी प्रकार के सेमी ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक मशीन की पूरी जानकारी लेकर इन मशीनों को खरीदें। अब इसके रॉ मटेरियल यानी बॉब टेप रोल के लिए आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये कंपनियां भी अधिकतर मशीन बनाने वाली कंपनियों के संपर्क में होती है। आप उन कंपनियों को विजिट करके क्वालिटी, रेट और ट्रांसपोर्टिंग की सेटिंग करके उनसे रॉ मटेरियल मंगाते रहेंगे तो संभवतः कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जीएसटी आदि लाइसेंस वाला काम भी कर लेना होगा। विशेष जब आप किसी काम को दिल से करने की ठान लेते हैं तो आपकी चाह और सफलता की राह, इन दोनों का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। आप बढ़ते भी रहेंगे और सफल भी होंगे। इसी शुभकामना के साथ मिलता हूं अगली वीडियो में। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।